कि अच्छे से चल नहीं होगी तो बच्चों लास्ट क्लास का हमने जो देखा था वो देखा था कैपसिटर्स निकाला था हमने डिफरेंट ताइपस ऑफ कैपसिटर का लाइक उसमें हमने डिसकस किया था पैललर प्लेट कैपसिटर का कैपसिटर्स निकाला था और दूसरा देखा था हमने डो केस देखा था जब हमने इनर शेल पे चार दिया था और आउटर को अर्थ किया था इन दाएख कैस कैपसिटर्स मेरा आया था दाइस और इस इकल टो पॉर पाइपसिलों नॉत आरवन इंट दिवाइद भाइद रटू- आरवन और फिर केस भी में हमने देखा था वेल समचार्ज इस इस इदेवन तो आउटर स्फेर अन इनर स्फेर या इनर शेल इस क्या मिलने वाला है आपको इस पर चार्ज दिया था इस प्लस क्यूब आपकर अर्श दिया में इस ते भाइद प्लस क्यूब अले गई मत्यों मंग अर्श फ्लस क्यू बत्यूरण बना इस में प्लस क्यूप्न आपको उस क्यूपर में लोग हमने सब्सक्राइब देखेंगे अगें यू कन सी अगें यू कन सी अगेंगे इसमें दो कंडिशन देखने एक दो सिच्वेशन देखने इस वरी वरी इंपॉर्टेंट तो क्या क्या है बच्चे कि अगर R1 R के बराबर हो जाए और R2 जो है वो इतना बड़ा हो जाए कि इंफिनिटी पर चला जाए तो हमने यहां पर एक केस लिखना है बच्चे ध्यां से देखेंगा that is case 1 अगर situation ऐसा हो जाए if R1 is equal to R and R2 is infinity that is very very that is very very large अगर R2 बहुत बड़ा हो जाए इतना बड़ा हो जाए यह R1 R1 R के बराबर और R2 infinity पर चला जाए that is very very large तो उस case में आपका situation कैसा बनेगा वो अगर बात करें तो situation कुछ ऐसा होगा ध्यान से देखेंगा this is the R1 spherical capacitor है इसका radius यहां से यहां यह आपका R1 हो गया R1 is equal to R है और यह जो आपका R2 है यहां ध्यान से देखेंगे यह वाला तो यह जो आपका R2 है वो कहां चला गया that is infinity बहुत बढ़ा हो गया you can see बहुत दूर में चला गया तो आप इसका ऐसा मानेंगे कि इस spherical capacitor का एक ही radius है और दूसरा radius कहा है infinity पे तो ऐसे capacitor को हम लोग कहेंगे आइसो लेटेड कैपसिटर क्या बोलेंगे आइसो लेटेड इस्फेरिकल इस्फेरिकल कैपसिटर जिसका एक radius जो होगा वो फाइनाइट होगा और दूसरा कहां पे होगा इंफाइनाइट पे होगा then what will be the capacitance in this case तो हम यहां से इसके फर्मूला से लिखेंगे we know that अभी हमने लिखा भी है बोड पे we know that what is the capacitance that c is equal to four pi epsilon not यहां से जो फर्मूला था यह r1 into r2 divided by r2 minus r1 है ना अब हम लोग इसमें value कुछ पूट करेंगे पूट करने के पहले हम फिट से थोड़ा आप जाते हैं इसके derivation में इसके back derivation में अगर आप जाएंगे तो यहां से जो r2 by r1 उसको नीचे ले जाएं तो नीचे के नीचे चला जाएगा that is 1 by r2 minus r1 आ यहां जो r1 into r2 था उसको नीचे ले तो what you will get here आपको यह मिलने वाला है 4pi epsilon 0 1 upon यहां देखेंगे बचे जब r2 में divide करेंगे r1 into r2 से तो r2 r2 cancel हो जाएगा यहां होगा आपका 1 by r1 minus r1 में जब divide करेंगे r1 into r2 से तो r1 cancel हो जागा that is equal to 1 by r2 यह हमने शुरुआत के derivations में आपको बताया था now put the value of r1 and r2 here r1 is equal to r रखना है and r2 is equal to infinity रखना है then what you will see here that is 4pi epsilon 0 1 divided by and what is the value of r1 r1 is r and what is the r2 r2 is infinity and 1 by infinity is equal to 0 तो आपको बचेगा क्या यहां पर देखी 4pi epsilon 0 1 divided by 1 by r1 minus 1 by infinity 1 by infinity is 0 तो 1 by infinity अगर 0 हो गया यह पूरा का पूरा term अगर 0 हो गया 1 by r 1 by infinity तो यहां बचेगा 1 by r minus 0 0 is equal to 1 by r और यह 1 by r का जो r हो कहां चला जाएगा ऊपर then it will become 4pi epsilon 0 r and ऐसे capacitance को कहेंगे isolated capacitor इसलिए C के साथ हमने लिख दिया this is isolated capacitor तो आपने क्या देखा कि अगर spherical capacitor का एक radius finite हो और दूसरा infinite हो गया ऐसे capacitance capacitor को कहेंगे हम लोग isolated spherical capacitor and what will be the capacity of isolated spherical capacitor that is equal to 4pi epsilon 0 r and you can see the capacity of isolated capacitor is directly proportional to r so radius जितना बड़ा होगा capacity of isolated capacitor उतना ही या capacitance of isolated capacitor उतना ही ज्यादा बड़ा होगा तो बच्चे इसको आप note करें and we can assume earth has an isolated capacitor we will calculate the capacity of earth तो बच्चे आप इस पॉइंट को note कर ले चली बच्चे हो तो देखें हम लोग capacitance of spherical capacitor जब outer को हमने earth किया then हमने find किया 4pi epsilon 0 r1 into r2 divided by r2 minus r1 बड़ा बड़ा बोलने ता कि आपको याद हो जाए और isolated capacitor का capacitor जब भी हमने निकाला that is equal to 4pi epsilon 0 r the isolated capacitor का capacitance जोगा that is directly proportional to their radius इस पर बेस्ट एक question देखते हैं बड़ा familiar question है find the capacitance of earth assume earth is an isolated spherical capacitor earth का आप जाने रहे एकी radius है finite हो गया r1 और r2 जोगा infinite माल लेते हैं तो बड़ा गया कि अगर you assume earth is an isolated capacitor spherical capacitor then what will be the capacity of earth तो इतने बड़े earth का capacitance कितना होगा and you know that capacitance depends on radius not depends on the charge or applied voltage तो बच्चे we know that what we write here we know that we know that अगर आपने earth को एक spherical isolated capacitor समझ रहे हैं मान रहे हैं then the capacity of isolated capacitor is equal to 4pi epsilon not r r e is the radius of earth यह small r मानते हैं और अब isolated के जग अपने लिग दिया यह earth का capacity calculate कर रहे हैं you can write it like this 4pi epsilon not and this is the radius of earth and you know that what is the radius of earth then radius of earth is equal to you know that 6400 kilometer 6400 kilometer and what will be in meter that will be 64 into 10 to the power 3 meter so what you will get and 1 by 4pi epsilon not is 9 into 10 to the power 9 and 4pi epsilon not is equal to 1 upon 9 into 10 to the power 9 दियान से लिखेंगे बचे that is 4pi epsilon not का वार्व लिखा हमने and r e is 6400 into 10 to the power 3 तो हमने SI unit में रखा तो farad is the unit of capacitance हो जाएगा radius को भी SI में रखा यह 4pi epsilon not का वार्व भी हमने SI में रखा then the unit of capacitance will be in farad then how what we will get here जब इसको solve करेंगे you will get here 711.1 into 10 to the power minus 6 farad जब आपके इसको solve करेंगे बचे तो ध्यान से देखें 64 है 9 है 7 9 तो 63 के असपर तो उसे cut करेंगे यह आएगा और 00 है यह आपे यह आजाएगा और यह 10 power 9 ऊपर जाएगा minus 9 plus 3 है that is minus 6 then you will get here this 10 to the power minus 6 is equal to micro microfarad you will get here 711.1 microfarad तो आप देखें इतने बड़े अर्थ, अर्थ का साइज आप देख रहे हैं और इतने बड़े अर्थ को अगर आपने isolated capacitor माना है तो उसका capacitance आप किसमें देख रहे हैं बच्चे just see here this is in microfarad शुरू में ही का था आपको capacitance is a very large very big unit of capacitance इसलिए इतने बड़े अर्थ का capacitance अगर हम calculate करते हैं तो वह आता है किसमें है that is microfarad में तो सो ची यह farad कितना बड़ा unit होगा तो that is very very important कभी कभी आप से पुछी बड़े जाकरें हैं competition में भी और बोड के examination में कि find the capacitance of the earth इसको दम रट लीजिए याद भी कर लीजिए साथ साथ को 711.1 microfarad is the capacitance of earth तो बच्चे जसको note किया जाए this student see another example यहां पे n identical small isolated spherical capacitor है these are what n identical small isolated spherical capacitor each having capacitance C इसका capacitance smaller वाले का C है या CS हमने लिखाया that is the capacitance of n identical small isolated spherical capacitor जिसमें से छोटे वाले एक spherical isolated capacitor का capacitance हमने CS या C के बराबर लिखा अगर यह combine करके एक large isolated spherical capacitor बन जाए जिसका capacitance CL है CL stand for the capacitance of large spherical isolated capacitor then what would be the relation between C larger and C smaller मतलब मुझे यहां पे जो निकालना है बच्चे वो C larger is equal to how much times of C smaller यह आपको निकालना है तो बच्चे what you will see here अगर हमने छोटे वाले का radius small r ले लिया और बरे वाले का radius capital R ले लिया then what will be the relation between small r and capital R जब आपके देखा यहां पे कि n identical small spherical isolated capacitor को combine कर रहे हैं तो जब combine करेंगे तो volume को अगर same रखें combination के पहले combination के बाद तो इसका जो volume होगा that is 4 by 3 pi r cube एक isolated capacitor का volume multiplied by n ऐसा-सा कितना है n सब मिलाएंगे तो एक large isolated capacitor बनेगा जिसका radius है capital R तो उसका volume हो जाएगा 4 by 3 pi capital R cube तो what you will see here 4 by 3 pi 4 by 3 pi cancel हो जाएगा and capital R upon small r capital R को उधर ही राने दिए small r को उधर ले जाएं और यह भी cube है और यह भी cube है तो यह overall cube लिख सकते हो मच्चे that is equal to n हमने क्या किया n को यही राने दिया capital R को small r को उधर ले गए तो capital R cube by small r cube को लिख सकते है capital R by small r को whole cube that is equal to n then what you will get here that capital R upon small r is equal to अगर यह cube है उदर जाएगा तो यह n के power क्या हो जाएगा 1 by 3 we have to find what यह आगे equation number 1 हमने निकालना था दोनों के capacitance का ratio then capacitance of larger isolated capacitor इसका you know that capacitance of isolated capacitor is here 4 pi epsilon not r radius को different करता है you can write here 4 pi epsilon not capital R and what is the capacitance of smaller to see smaller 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 अगर इसका capacitance देखेंगे बच्चे that is equal to 4 pi epsilon not small r तो आप क्या फाइद दर हो बच्चे यह 4 pi epsilon not जोगा तो cancel हो रहा है that will came here capital R upon small r and what is the value of capital R upon small r जो पहले calculate करके रखा that is equal to Nk power 1 by 3 then you will see you can write is Nk power 1 by 3 of capacitance on the smaller isolated capacitor this is very very important तो बच्चे इस फर्मूला कुदम याद रखनेना है हमने क्या बोला फिर से देखें अगर N identical small isolated capacitor जिसका capacitance अगर Cs है Cs stand for smaller वाले के लिए अगर वो combine करके एक large isolated capacitor बन गया तो उसका capacitance जो होगा Cl वो कितना times होगा that is Nk power 1 by 3 times of the capacitance of smaller isolated capacitor this is very very important finally हमने इसको लिखा इसका capacitance अगर Cs है और इसका capacitance अगर Cl है then Cl is equal to Nk power 1 by 3 times of Cs smaller this is very very important इस पर questions आपको आ सकते हैं महलीज अगर दे दे कि एक हजार isolated capacitor को हमने combine करके large capacitor बनाया तो उसकेस में what is the capacitance of larger isolated capacitor तो let Nka value अगर 1000 दे दिया then it is 10k power 3 और Cs smaller अगर C दे दिया और पूचा के C larger क्या होगा तो you put the value in that equation C larger बड़ाब Nk power 1 by 3 times of Cs smaller तो C larger value isolated capacitor का capacitance होगा Nk पर लिखेंगे 10k power 3 और इसके power 1 by 3 into Cs smaller तो what you will see here यह cancel हो जाएगा and C larger is equal to 10 times of Cs smaller that is 10c अगर smaller value Cs smaller value C दिया हुआ है larger का capacitance होगा उसके smaller का 10 times होगा you can see 1000 isolated capacitor को अगर हमने मिलाया और एक लाग isolator capacitor बना तो उसका capacitor पहले वाले के 10 times जादे हुआ तो बच्चेजितार वरी-वरी important इन सारे points को आप लोट कर ले यह पूछे जाते हैं कि questions इस पर बेस्ट Now C dear student 2nd case अगर a spherical capacitor का radius R1 and R2 are very-very large अगर a spherical capacitor का radius R1 and R2 बहुत बहुत बढ़ा हो जाए and the distance between the R2 and R1 का difference होगा that is equal to D हमने लिखा यहां पे कि if case 2 में if R1 and R2 are very-very large अगर a spherical capacitor का radius है R1 and R2 दोनों बहुत बहुत बढ़ा हो जाए and R2 minus R1 approximately equal to D हो जाए दोनों के radius का difference then what will be the capacitance of the spherical capacitor तो बच्चे आप ध्यान से देखेंगे कहने का मतलब क्या है कि R1 and R2 these are the spherical these are the spherical conducting shell जो हमने बोला यहां पे और यहां से यहां let it be R1 यह जो आपका दूरी है that is R1 और यह वाला जो दूरी है that is equal to R2 और यह center है कहीं पे तो देखना है कि दोनों जो कर्व है जो shell का जो कर्व है जो देखना है center of curvature से radius बना रहा है R1 और दूसरे बना रहा है R2 this R1 and R2 are very very large and the difference in their radius अगर इन दोनों के बीच का जो difference है that is R2 minus R1 approximately equal to D मान ले then what will be the capacitance of this spherical capacitor this is very very important हम ध्यान से देखेंगे बच्चे अगर R1 and R2 are very very large है तो हम यहां पे ऐसे भी लिख सकते है if R1 and R2 are very very large इतना बड़ा है कि आप मान लेजे कि R1 approximately R2 के बराबर है and that is equal to R मान ले और दोनों का difference कि इतना है that is R2 minus R1 is equal to D हमने इतना बड़ा मान ले R1 R2 के बराबर है और एक तरह बोलना है कि देखें और दोनों का difference already दिया गोई that is the equal to the D. तो we know that what is the equation of capacitance equation of capacitance मच्चे मुचे पता है spherical capacitor that is equal to 4 pi epsilon not here you can write it like this R1 into R2 divided by R2 minus R1 इसमें पूट कर दे बच्चे तो what you will see here this is 4 pi epsilon not हमने यहां से लिखा रहा that is 4 pi epsilon not और R1 और R2 approximately अगर बराबर ही मान ले तो यह R यह भी R यह भी R तो यह हो जाएगा R square और नीचे what will be the difference that R2 minus R1 is approximately D तो आपको क्या मिनेगा बच्चे वो देहां से देखेंगे you can see the capacitance of a spherical capacitor is equal to 4 pi epsilon not so हम epsilon not हम यहां पहले लिख देते हैं देहां से देखेंगे थोड़ा rearrange कर रहा है epsilon not पहले लिखा 4 pi 4 pi R square लिखा और नीचे लिखा 4 pi R square को एक साथ कर दिया epsilon not को बाहर कर दिया and what you will see here 4 pi epsilon 4 pi R square तो कहेंगे अगर sphere का अगर शेल का अगर surface area देखेंगे that is equal to 4 pi R square this will be the area of the sphere then you can say that is epsilon not A by D तो इस case में आप क्या देख रहे हैं कि a spherical capacitor का capacitance this A is the 4 pi R square area of the capacitor area of the sphere का सकते हैं और क्योंकि R1 R2 लगभग बराबर ही है और बहुत बड़ा है तो आपका सकते हैं कि this is the surface area of the sphere this is the capacitance of a spherical capacitor और इसका value कि के बराबर आगे है epsilon not A by D और हमने आपको पढ़ाया बच्चे epsilon not A by D is the capacitance of yes very good this is the capacitance of parallel plate capacitor तो आपने क्या देखा यह बहुत important point यहां पर हमने लिखा है बच्चे इसको दो याद कर लेना है समझ भी लेना है तो क्या देखा हमने कि अगर कुसी spherical capacitor का radius अगर बहुत बड़ा हो जाए बहुत बहुत बड़ा हो जाए तो कैसा behave करेगा that will behave like the parallel plate capacitor and its capacitance is equal to epsilon not A by D actually parallel plate capacitor भी तो वह ही है तो parallel plate capacitor parallel कब हो जाएगा अगर यह स्वेर है जैसे से रेडियस बढ़ाएंगे वह बिल्कुल देखिएगा plane के जैसा देखने लगेगा बड़ा सा रेडियस है जैसे अर्थ ही है अर्थ के इस तरीकल है अर्थ पे खड़े हो करके हम देखने है तो क्या मिलता है मुझे अर्थ एक प्लेन की तरह दीखता है तो अगर रेडियस बहुत बड़ा है जहां पर उखड़े हुए तो वहां से अगर देखेंगे तो मुझे प्लैनर एडिया इडिखेगा इसी तरह से अगर कोई अर्ण बस तरह से बड़ा हुए अगर से या रीज़्व आसट गे तो भेंगा हुए यह वम पॉन्य लूपाम ने लूद करदा हाु आएचम, अगर बड़ाग हो जाये अगर अल्वन रट दाव्ध लाग भो जाये अगर ड़ू से स्पहर का जो पॉल ड हूय and now see what is the capacitance of a spherical capacitor दो हमने बच्चों अभी डिराइब करके आपको दिखाया लास्ट लेक्शर पर भी दिखाया था when you take a capacitor, a spherical capacitor, they have a two conducting shell, inner shell of radius R1 and outer shell has a radius R2 इसमें दो condition लिया था, दो case लिया था, हमने case A में लिया था हमने कि जब हम outer shell को earth करेंगे तब capacity कितना आएगा capacitance कितना होगा, तो हमने लिखा C outer is equal to, हमने आया था 4 pi epsilon 0, आपको या भी होगा बच्चे R1 into R2 divided by R2 minus R1, where R is greater than R1 और इसी spherical conductor की जब हम inner shell को earth करते थे और outer shell पे कुछ चार्ज देते थे और फिर हम उसका capacity calculate करते थे तो हम लोगों को आया था, C I, I for inner, inner quartz किया हमने, that is equal to 4 pi epsilon 0, R2 square upon R2 minus R1 यह पिच्चों आपको यार होगा, तो यह हमने देखा था, spherical capacitor के capacitance को calculate किया था, दो condition बताया था, हमने एक में inner quartz किया और एक में outer quartz किया, और दोनों का capacitance हमने आपको निकाल करके last class में दिखाया था, तो बच्चों आप यहां पे खुद से देखो कि कि किसका capacitance जादा होगा, जब outer quartz करेंगे या inner quartz करेंगे, तो बच्चों आप देखेंगे क्या, कि 4 pi epsilon 0 यहां भी है और यहां भी है, यहां R1 इंटू R2 है और यहां R2 स्कॉर है, मतलब R2 is greater than R1 है और यहां देखेंगे R2 minus R1 दोनों में common है, तो आप देखेंगे सिर्फ डिफरेंस है, यहां R1 इंटू R2 और यहां R2 का स्कॉर है, तो R2 is greater than R1, तो यहां पे देखेंगे इसका जो capacitance होगा, Ci, is greater than क्या हो जाएगा, Co, मतलब inner को जब अर्थ करेंगे, दोनों case में, जब आप inner को अर्थ करेंगे और outer को अर्थ करेंगे, तो इन दोनों के capacitance का difference कितना होगा, इस पे भी best question आपके पूछे जा सकते हैं, तो आपने देखा, यहां पे हमने देखा, यहां पे हमने देखा, we know that, अभी हमने देखा what we had seen, कि inner का inner को जब अर्थ किया था, तो उसका capacitance, outer अर्थ करने वाले capacitor के capacitance से ज़्यादा था, तो what we had seen, what is the difference in their capacitance, delta C, that is C inner minus C outer, तो मुझे क्या मिलेगा, दोनों के capacitance का difference, you can see C inner is, 4 pi epsilon not, यहां से लिखने हैं बच्चे, that is R2 square upon R2 minus R1, और outer को जब अर्थ किया, तब आपका जो capacitance आया, that is equal to, यहां से लिखेंगे बच्चे, 4 pi epsilon not, R1 into R2 divided by R2 minus R1, आप देखेंगे ध्यान से, इन दोनों में common क्या है, उसका हम बाहर कर ले, तो अगर आपने 4 pi epsilon not, खुद दिखरा होगा आपको दोनों में common है, यहां भी R2 square है, यहां R1 into R2 है, तो एक R2 को बाहर निकाल ले, और नीचे, R2 minus R1 दोनों में common है, तो R2 minus R1 को भी आपने बाहर निकाले, तो अंदर में क्या बचा देखेंगे, आपने यहां छोड़ा एक R2, और यहां क्या छोड़ा आपने, that is R1, फिर से मिला लेजिए, 4 pi epsilon not, R2 upon R2 minus R1, यहां comma ले लिया, तो यहां R2 हो गया, और minus यहां क्या बचेगा, R1, आप मल्टिप्लाइए करके देख भी लें, 4 pi epsilon not, R2 divided by R2 minus R1 को R2 से करेंगे, तो R2 स्कार हो जागा जो यह बन जाएगा, फिर 4 pi epsilon not R1, R2 upon R2 minus R1 से मल्टिप्लाइए करेंगे R1 को, that will become 4 pi epsilon not R1 into R2, divided by R2 minus R1, तो वाट यहां लेखेंगा बच्चे, R2 minus R1 नीचे भी और उपर यहां लेखेंगे, तो आपको मैंने बताया कि 4 pi epsilon not R is the capacitance of an isolated spherical capacitor, तो आपके सक्ने यह तो difference आएगा, that is equal to the capacitance of an isolated spherical capacitor of radius R2. So what you had seen, the difference of their capacitance will be equal to 4 pi epsilon not R2, that is the capacitance of isolated spherical capacitor of radius R2. तो को एक लाता capacitor होता R2 radius का, तो मतलब एक ही शेल अगर उसमें होता, जिसका radius R2 है, तो उसके capacitors के बराबर होता, इन दोनों के capacitors का difference. That is very-very important, आप इसको note कर लें. तो note it down. All right, here's trend, now we will see the capacitance of cylindrical capacitor. तो बच्चे अभी तक हमने देख लिया, how we calculate the capacitance of parallel grid capacitor, capacitance of hysterical capacitor, और बढ़ते बढ़ते हमनों आचुके हैं, what is the capacitance of cylindrical capacitor, it is also important. तो how we calculate the capacitance of cylindrical capacitor, तो बच्चे हमने आपकोछ 4 पॉइंट बताया था, आपकोई याद भी होगा, वो कौन-कौन सा चार पॉइंट था, to find the capacitance of any types of capacitor, yes, तो पहला पॉइंट था बच्चे, वो give the charge plus q and minus q on the plates, second किया था, to find the electric field between the plates, third किया था था, उसको formula में रखेंगे, c बराबर q upon v, and we can easily get the value of capacitance, तो बच्चे वही काम करते है, एक plate पे मुझे positive charge देना है, दूसरे plate पे मुझे negative charge देना है, तो माल लिजिए, हमने अंदर वाले plate पे बच्चोब चार दिया plus q, और बाहर वाले plate, का ये cylinder वाले cylinder पे हमने दिया plus q, और बाहर वाले cylinder पे हमने दिया minus q, अब हम कैसे दे रहा होंगे, तो we are connecting इता battery, हम इसको एक battery से connect कर रहा होंगे, और वो battery इस पे दे रहा होगा, तो ये higher potential से, और इसको जोड़ दिया हमने lower potential से, तो हम यहां से charge दे रहे हैं, अंदर वाले cylinder पे plus q, और बाहर वाले पे minus q, तो बच्चे, हो क्या रहा होगा, वो देखा जाए, तो बच्चे, हमने चार्ज दे दिया, और चार्ज के बाद, अब हमने क्या निकालना हो, what is the electric field between the plates, तो बच्चे, यहां पे, इन दोनों cylinder के बीच में, बार बार प्लेट बोल देना है, इन दोनों cylinder के बीच में, electric field क्या होगा, इस point पे electric field क्या होगा, वो calculate करना है, वो अगर मुझे निकल गया, तो हम जो formula लगाया थे, dv-e.dr, वहां अपलाई करके, we can easily find the potential difference, तो बच्चे, यहां पे electric field क्या होगा, दोनों cylinder के बीच में, इसके लिए हमें आपको पहले भी बताया है, वो अपलाई दा गॉसेट लो, तो मुझे गॉसेट लेना पड़ेगा, तो यहां पे, हमें गॉसेट लेंगे, ध्यान से देखेंगे, यह हमने एक r radius का, एक cylinder का लिया, जो ब्लु डॉटे लाइन से देख रहा है, तिस इस दा cylindrical gaussian surface, तिस इस दा cylindrical gaussian surface, और इसका length कितना है, हमने x length का एक gaussian surface लिया, यह हमने dotted line से लिया, तिस इस आवर gaussian surface, तो यह हमारा एक gaussian surface है, एक small r radius का, स्मॉल आर रेडियस का हमने एक सिलिंडर ले लिया जिसका लेंज कितना है एक्स तो चलिएंगे यहां पर लोग क्या लगाएंगे इसमें गॉसेज दो लगाएंगे और है जोसे करेंए इसलिंडर अवाने से सा達नेwow सं पर भी है कर परれた असलिंडर की静व है कर दो अशक है अए और यह देखना फेश्द्न नितकर थे लिए अपर देखे जा लगा दो कर सर्फिस्त क!!!!!! अगर इस सर्फेस का अगर आप एरिया वेक्टर लेते हैं यह वाले सर्फेस का ज़ाधा अच्छा हो उवी तरस से बनाए चोटा सा इस धकं का डी-एस उपर की तरफ और उलेक््टिक फिल्डु और इधर की तरफ दोनों के बीच का एंगल कितना होगा 90-डिग्री इस पर ज यहां पर देखेंगे कि तरफ हैंगा और अगें देखेंगे यहां पे देखेंगे अधर की तरफ है यह देखेंगे एक्सीश के इस साइड होगा हैं लेक्सी तो यहां पर चोटा सा एंपर अगेंगे-डीए भी तो मुझे सिरो टिली, तो what you will see here, कि flux जो मिछ मिलेगा इस Gaussian surface में, only due to the curved surface, तो हम यहाँ पर लिख भी देते हैं, what we find here, according to, मुझे क्या मिलने वाला ध्याम से लेखेंगे, according to Gauss's law, according to Gauss's law, the net flux through the Gaussian surface, तो मुझे तो net flux मिलने वाला है, net flux, जिसको कहेंगे हम लोग, integration of, whole integration of electric field into area will be equal to charge inside the Gaussian surface divided by epsilon 0, तो हमने apply किया क्या बच्चे, Gauss's law, तो electric field देखेंगे, मुझे तो curved surface की 3 flux मिला था, तो बाकी तो यह वाले ठाकन, यह वाले ठाकन की तुरू क्या मिला था, मुझे सीरे, तो curved surface की तुरू लेंगे, तो electric field हो गया बच्चे E, और area, curved surface का area कितना होगा, अगर integrate करेंगे, total area लेंगे curved surface का, तो यह वाला जो, यह देखे, radius आ रहे है, तो curved surface का circumference होगा, that is 2 pi r, और इसको जब थैलाएंगे, curved surface जिसको चोटा सा कट किये, यह cylinder को जब कट करेंगे, जब थैल तो इसका length कितना हो जागा, 2 pi r, और length यह वाला कितना लिया था हमने, x, width जिसको चोटा ही बोल सकते हैं, तो rectangular shape में आ जाएगा, curved surface, that is equal to 2 pi r into 2 pi r, और उसके साथ आप क्या देखेंगे, और length कितना मानना हमने, x, बराबर what is the charge inside the Gaussian surface, तो आप देखेंगे, चुकि पूरे cylinder का लेंस कितना है, L, और उस पे charge कितना है, Q, यहीं में डिणे जर्णा कितना लेंस कितना होगी तो इतने length पर कितना charge होगा, तो इतने length पर कितना charge होगा, तो हमें unitary method लगा देखेंगे, एक से देखी। है ? पर यूर। के यूद पर 0. चील है, कोली है कोली है ? Ohh उसली के यूर। कर लिद देखिये ? और दियान से। देखेंगे। यूर। केंचल हो जाएगा नान अधा एलेक्टिक फिल्ट बीपिन दर किसे प्रदोर सिरेंदर यह एक्वल टू और यहां पे अंगल देखेंगे को सब्सक्राइब हो गातो प्रदूर दो बन हो जाता है यह फिन हमने डारेक्ट यहांपी लिग दिया और यूपाइब इसका हमने नि लिया that is equal to q upon 2 pi epsilon not l into r जहां L क्या होगा लेंद्ध और चार्ट पर लेंद्ध को हम लोग ले सकते थे linear charge density तो याद होगा तो अगर आप को रिलेट किजिए हमें बताया था 2k लेंडा भाई रहा है यहां पर 2 से दिए 4 pi वह जाएगा 4 pi epsilon not k बोलेंगे और 2 वह जाएगा 2k और qyl लेंडा भी लेंडा पॉन आपन आप चार्ट पर लेक्टिक निकल गया चार्ट दे दिया एलेक्टिक लिए अब लोग लगाएंगे पोटेंशिल दिफ्रेंश निकालेंगे तो यह नोगागा दिए बुट्वेंट्वेंश डिफरेंश अर्ट इलेक्टिक फिल्ट दान्द डिएग्टो थो माइनस फी डॉट दिया तो पोटेंशिल निकालना आपको तो दीवी और एलेक्टिक फिल्ट का वैल्य कितना लेगा कितना एक इस क्यू अपॉन टू पाई एपसेलोन नॉट एल इन्टू आर डी आर और कॉस जीरो डिग्री एलेक्टिक फिल्ट के डारेक्टिक यहां पे लेक्टिक फिल्ट डिस्टेंस पे लेक्टिक फिल्ट इह है थोड़ा सा आगे डिया जो ने नीचे करके दिए अब दिया और ड्यक्टिए ड्यक्ट रिक्टिक है र्शिक्टिक hop जिरो लिखा और स्थिए और ड्र्यक्तिक फिल्टलीर करना पड़ेगा इंके सभी ट्रफबर में कटिक हम प्हों तुटा सा यहां पिल गोए किस्टेने लिए पर दिट्टर अब राँ बहुत करेंगे ड यहां से यहां के बीच देखना है पोटेंशल डिफरेंट दोनों से बीच तो यहां पे जो आर का वैलू होगा इस एक्वल डू और यहां पहुंचेगा तो आरवन के वैलू कितना हो जाएगा सखजर पेडिकीजाय तो यहां जाएगर पॉटेंशल यहां का पॉटेंशल जो है मिवन है स्नेंटी पोटेंशल और वी टू इस दा निगेटीव कमातेंशब्स पर अटन?!" तो यहां का पोटेंशल आपका हो गया V1 इस सर्फेस का और इस सर्फेस का पोटेंशल V2 तो देख रहे हैं तो आपका कितना आ जाएगा बच्चे भ्यान से देखेंगे वह जाएगा और अपर लिमित माइस लोड इस वी तो माइस वीए इस एकोल तो वह यहां पर जाएगा और यहां पर यहां पर आपने वह लिगा अब बच्चे आप इस माइस को इधर बेज दिए तो माइस पे इधर बेज जेंगे इंदर इस बिकाम V1-V2 आप देख लिएगा च्योंकि आप जो वह फाइए पोटेंशल पॉसिटीव से जोड़े होगा है तो यह क्या आपका लोगर पोटेंशल है इस माइस के इधर बे इस दो गहीं आपके लिए करेंगे अगर लोग लिम्टीज आर्वन अगश्यूंकि आपको वह जानते हैं कि लॉग आपको जानते हैं कि लोग ए जो वहाता है वो किसका बेस है एक इतु देखना है तो आपके लिए में लिख के रग दूँ थोड़ा सीफ्ट करा दिया है log A upon B. तो यहां भिसको आरेंज करते हैं, this is the potential difference. This V1 minus V2 is the potential difference and that will become Q upon 2 pi epsilon 0 0 L और यह हो जागा LN R2 by R1. LN R2 by R1 log A minus log V ब्राबर log A upon B वो फर्मुला समने राखते हैं. तो बच्च्च, what we had find here, the potential difference between the plates, this V is equal to V1 minus V2. अब हमने बोला था आपको फोर्थ point अपलाई करना है, जब एना potential difference निकल गया, तो अगें हम लोग लिखेंगे, we know that capacitance is equal to charge upon potential difference between the plates, that charge is Q and what we had find the potential, तो हमने लिखेंगे यहां पे Q upon 2 pi epsilon 0 L और LN R2 upon R1, तो यहां से क्या cancel हो जागा देखेंगा, क्यों से क्यों क्या हो जागा, cancel, then the final equation of capacitance is, यह नीचे के नीचे ऊपर चला जागा, that is 2 pi epsilon 0 L, यह ऊपर चला गया, 2 pi epsilon 0 L, और नीचे क्या आजागा, आपको देखेंगा, of cylindrical capacitor is equal to how much, that is 2 pi epsilon 0 L divided by LN R2 upon R1, again we had seen, this capacitor depends on logarithmic relation, R2 upon R1 दोनों के radius पर डिपेंग करता है, and also lens पर डिपेंग क्या, and also depends on epsilon 0, epsilon 0 is the permittivity of the medium, free space, यहां पर, epsilon 0 not permittivity of free space, यहां पर vacuum होगा यहां फ्री स्पेस या एर कर सकते हैं ले सकते हैं, वो ले लिए हमने, तो आपको क्या मिला, तो आपने देखा बचले, यहां पर, what you got, important points में आपको क्या मिला, कि this capacitance of cylindrical capacitor, is directly proportional to length, and it also inversely proportional to the logarithmic ratio, of the radii of the cylinder, यहां और सब्सें इंपरेंट बाद की capacitors किस पर depend किया, that is geometry of capacitor, cylinder के किस पर depend किया, geometry पर, capacitors किस पर depend किया, depends C, आरो देदिया हमने, आपको साम्जा दिया, that depends on geometry of the capacitor and medium, and what medium, the medium present between the cylinder, तो इस पर यह डिपेंड किया, this is very very important, अगर आपको बोर्ड में आता है, यह ड़ाइब करने के लिए तो आप इसली ड़ाइब कर देंगे, और competition के इसली आपको याद कर लीगी, आपको अपको याफों D, spherical capacitor में दो case बताया हमने, जब outer worth किया था, then this will become C outer बनाबर 4 pi epsilon nought R1 into R2 divided by R2 minus R1, और जब हमने इनर पर्थ किया था तो मेरे कैपसिटेंज आया था 4Pi Epsilon 9 R2 का स्काइड divided by R2 minus R1 और फिर हमने देखा जब सिलेंडिकल कैपसिटर का कैपसिटर निकाला देन इट कैम 2Pi Epsilon 10 divided by LR2 upon R1 वेर R2 is the radius of outer cylinder and R1 is the radius of inner cylinder and these cylinders are coaxial होगा conducting होग फिर हमने देखा हमने किसी भी कैपसिटर का लिए निकाला उसमें चार्थ पॉइंट्स पे ध्यान दिया था वह आपको फिंगर याद होना चाहिए चार्ज देंगे बाटरी सेकेंड में कि एक प्लस क्यू दूसरे पर माइनस क्यू सेकेंड कैस में क्या था बच्चे हमने क्या था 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 थो लोग प्लेट्स के बीच में और थर्ड में क्या देखा था हमने मचे कि जब एलेक्ट्री निकाल गया तो पोटेंशिल डिफरेंस क्या था था यूजिंग दो फर्मूला डी बरावर माइनसी डॉट दिया इंटिग्रेट कर गए तो फोर्मुरा इं पोटेंशिल डिफरेंट निकल जाएगा तो जस्ट पूट दा वैल्यू अफ वी इन दे इक्वेशिशन सी वराबर क्यू अपॉन वी आफर काल्कुलिटिंग देट था था थैंग्यू वेरी मच अप इसको नोट करें पिर हम आगे देखते हैं नौसीलियर स्ट्रेंट इस वरी वरी इंपॉर्टेंट कोस्टन एक अच्छा सा कोस्टन आपके लिए लाए है देखेगा एक कैपसीटर है जिसका रेक्तांगुलर प्लेट है जिसका लेंथ ए और विर्थ बी है इस इस बी और लेंथ ए है the top of the plate is inclined at a small angle as shown in the figure, the plate separation varies from d वरवर y0 से d 2y0 at the right where y0 is much less than A and B. calculate the capacitors of the system तो बश्चों अभीतक हम ने क्या देखा था कि दोनो को नो चैनल को सबना तो आइड अपके करने किसी आपने मुपनें मुपने कि बीच का separation y0 है और जब यह यहां पहुचा तो यह separation क्योंकि आप हलका सा उठा दिये हैं यह separation हो गया to y0 कि length of the plate a दिया हुआ है और width जो है आपका वह भी है इसका भी length a है और width भी है पुछा गया है कि बताए कि calculate the capacitance of the system तो अगर हम एक प्रेट को थोड़ा सा एंगल स्मॉल एंगल थीटा नौट से गर उठा दिया तो पुछा गया कि वाट इस दब इस सिस्टम का कैपसिटेंस कितना होगा और एक चीज़ बोले जारा बच्चे कि यह वाई नौट या तू यह नौट है यहां पे प्लेट्स है बट नौट पैरलल थोड़ा सा यह उठा हुआ हुआ है तो चलिए बच्छों इसका निकालते हैं कैसे है तो आप कैसे निकालेंगे इसको तो आप देखने बच्चों कि जैसे आगे जा रहे हैं कि विट्थ क्या हो रहा है तो आप कहा सकते हैं जैसा कोछ है तो जब भी वाईयबल हो हम लोग इंटिग्रेशन करेंगे तो एक काम करना आपका बच्चे वह देखे माल लेखे यहां से एक्स डिस्टेंस पे एक इस्टी गणञा यहां से एक्स डिस्टेंस आगे चलिए और एक स्ट्रिप करते हैं एस्टूट्प कैसे करेंगे ध्यान से देखेंगे तो हमने माल लिया और गया से देखेंग एक स्टidden कर रहे हैं । लाइट इस कि यहां से देखेंगे यह कैसा स्ट्रीप होगा मैं आपको बता दू पहले फिगर ड्रोग कर ले लाइक दिस और हमने एक छोटा सा स्ट्रीप कट किया मतलब एक डिफरेंशिल सेक्षन ले लिए यह वाला हमने इस प्लेट को यहां से कट किया यह वाला यहां से एक्स डिस्टेंस आगे गए और यह वाला स्ट्रीप कर देखेंगे यह वाला स्ट्रीप कर रहे हैं तो अब जब देखेंगे द्यान से तो इसको हम डॉट्टेड लाइन से दिखाते हैं बीच वाला तो आपने क्या देखा कि एक्स डिस्टेंस पर हमने यह जो थिकनेस इस डी एक्स डी एक्स थिकनेस का हमने एक स्ट्रीप काटा यह ऐसे था और यह हलका उठा हुआ था आपने चोटा सा एक्स टिस्टेंस आगे तो चोटा सा डीफानेट्शिल क्यर्शी फिर कटके तो ये डीफानों इसकिट करेगे एक्स डिस्टेंस के बार यह वालार यह वालासकि देख्चन elevator Hij th बटा दीजिए उसे दिखा रहां तो आपने चोटा सा सेक्शन डियहां से एक्स डिस्टेंस है और डियुका आपने वह एक छोटा सा प्रेट कापसिटर जैसा होगा हलका सा दिछा होगा उसको भी लोड तरहेंगी मानेगे कि यह यह वाल और यह वाल तो वाट यह विसी कि हम हमने एक कंसीडर किया वह वी कंसीडर कंसीडर और डिफरेंशियल स्ट्रिप हमने एक डिफरेंशियल स्ट्रिप लिया औफ विड्थ जिसकी चाहराई डी एक्स है एड लेंध लेंध कितना हुगा त्काद करनेंगे आप द्यार से उस्ट्रिप करनेंगेhmen और यह strip क्यों parallel plane जैसा दिखेगा तो उसका एरिया कितना होगा ठीक है and approximate area कितना हो जाएगा and approximate area of differential strip differential strip जो आपने लिया उसका area कितना होगा that is b into dx और उन दोनों के बीच का separation कितना होगा उपर वाले strip और नीचे वाले strip का be Debbie distribution कितना हो दकितना होगा तो आप देख रहाये है कि ये एक्सree में देख्रम में पेर कि בेंट कि महीं के पैरले दा यहां किया है उठहा हुआ है तो यहाँ पे यह कितना होगा यहाँ से इस के इस स्ट्रीब के बीच का सेप्रेशन मं Mayo कितना होगा तो यहाँ डाता यह आगे जा रहे हैं यह उपर की तरफ उठता जा रहे है िटो तो यह वाला फैक्टर जो उसमें जूड़े गा यहां से यहां तो why not हो जाएगा यह जो है आपका why not है लेकिन यहां से थोड़ा ऊपर जाएंगी थोड़ा सा आगे यहां से यहां यह वारा distance उसमें add होगा किए कि इसके और इस strip प्लिए है उसके बीच का distance होगा तो what you will see here, तो हम बोल सकते हैं यहां पर कि the separation, the separation between strip will be, कितना होगा, वो बताइए, तो will be d is equal to y0 plus, थोड़ा सा eulatory method लगाईए, यहां से यहां तो y0 होगा ही और यह कितना होगा, तो चुकि यहां से यहां plate का length कितना है, a है, और यह a है, तो आप क्या देख रहा है, अगर यहां से यहां a जाते हैं, तो यहां y0 है, और इस corner पर पहुंचे, तो plate के बीच का separation 2 y0 होगा, तो आप क्या देख रहा है, what is the value of this one, तो अगर इस end का y0 है, और जब यहां जाते हैं यह इतना उठ गया, कि यह 2 y0 के बराबर हो गया, तो आप क्या देख रहा है, कि a length आगे जाने पर, जो length उपर, जो distance उपर rise किया, वो 2 y0 minus y0, that is equal to कितना हो जागा, यह देखिए होगा, that is 2 y0 minus y0 is equal to y0, तो आप क्या देख रहा है, जब plate ऐसे रखा हुआ था, ऐसे उठा ही, तो जब यहां से यहां गया, तो उसके बीच के separation में difference कितने का आया, that is 2 y0 हो गया, यह 2 y0 हो था, यह 2 y0 हो था, यह जो difference आया, कितना यह ऊपर उठ गया, दूसरा end, right वाला, left वाली के तुल्ना में, तो वो y0, कितना distance आगे गया, तो आप कह सकते हैं कि, plate का जो length था, जब a length आगे गया, तो उन दोनों के बीच का separation बढ़ करके, पहले y0 था, अब 2 y0 हो गया, तो चुकि, आप क्या देख रहे हैं, चुकि a distance आगे जाने में, यहां से यहां, a distance आगे जाने में, दोनों के बीच का separation y0 बढ़ता है, इसलिए unit distance, unit length आगे जाने में, इन दोनों क separation कितना होगा, you will write here y0 by a, या आप क्या करेंगे, आप कितना आगे जा रहे है, यह strip कितना आगे जाने में, इसलिए x distance आगे जाने में, यह कितना होगा, y0 by a into x, then what you will see here, तो यहां से यहां का y0 था, और यह जो हो गया, कितना x distance आगे जाने में, इन दोनों के बीच का separation कितन बढ़ जाएगा, that is y0 a by x, then you will write new separation will be y0 plus y0 by a into x, तो बच्चे आपको में फिट से फिगर बता दे, कि actual में यह कुछ ऐसा situation था, यह ऐसे उठा था, तो यहां पर जो strip लिया, हमने यह वाला, छोटा सा strip, और यहां एक strip है, यह वाला, dx ठिकने इसका, फिर से मैं समझा दे रहूं आपको, अब इन दोनों के बीच का separation कितना होगे बच्चे, तो यहां से यहां आपका y0 था, और थोड़ा सा और आगे बढ़ गए, जब आप theta आगे जा रहे है, कितना x distance, जब आप x distance आगे जाएंगे, तो यह वाला जो बढ़ और यह हो गया y0 a by x, that is equal to this d, separation between these two strips, differential strip is equal to y0 plus y0 x by e, मेरे का सब समझ में आगे बच्चे, क्या रहा आपका आपका आपने ध्यान से देखेगा, यह strip parallel नहीं था, हरका सा उठा हुआ था, तो जब आगे जाएंगे, तो देखेंगे कि यह थोड़ा सा और बढ़ जागा, य दोनों के बीच का separation हो, y0 xy है, तो total distance कितना हो गया, दोनों के पिलेट के बीच में, that is y0 plus y0 xy, y0 into x by e, तो this is the separation, अब मुझे यह चोटा सा strip दिख रहा है, यह बार और यह बारा, that will behave like the parallel plate capacitor, तो उस case में यह चोटा सा capacitors देगा, that dc is equal to parallel plate के जासा है, epsilon not a by d, epsilon not, इसका area कि गया, क्या हो जागा, b into dx, और divided by separation, epsilon not हो गया, a हो गया, और d, यहां से यहां तर का distance, वो कितना हो गया, y0 plus y0 by a into x, तो यह मेरा क्या निकला बच्चे, that is the differential strip जो हुआ, that will behave like a parallel plate capacitor, उसका capacitor जो होगा, that is very very small, that is equal to dc, अब मुझे net निकालना है, तो जब dc को integrate करेंगे, that will give the net capacitance of the system, then आप जब integrate करेंगे बच्चे, तो ध्यान रखेगा, dc के लिए अपर यह रख देंगे, epsilon not b into dx, divided by y plus, y0 plus y0 by a into x, अब देखेंगे बच्चे, क्या क्या constant है बाहर आजाएगा, you will see here, epsilon not b बाहर आजाएगा, अंदर क्या बच्चेगा, वो ध्यान से देखेंगे, integration, dx divided by y0 plus y0 by a into x, अब आप देखेंगे, यह x आपका variable है, y0 constant है, यह भी constant है, bb constant, epsilon not, आप constant है, तो उसको छोड़ दीजिए, तो vary क्या बगड़ेगा, तो जब आप यहाँ से यहाँ जाएगा, तो कितना vary करेगा, यह a का value, यह x का value भी यहाँ पे 0 है, जाएगा, a, तो यहाँ आप यह x के term में लिखेंगे, तो यह 0 से ले करके, a तक integrate करेंगे, and that will give the value of the capacitance, तो बच्चे आप इसको note कर लिजे, फिर हम यहीं से आगे, आपको integrate करके देखाएजे, कि what will be the value of capacitance of this system, तो note it down, फिर हम आगे process करते हैं, now let us see, this c is equal to epsilon not b integration dx upon y not plus y not x upon a, integrate करना मुझे 0 से ले करके, a तक, तो बच्चे यहाँ से ले करके, यहाँ तक जाना आपको, x के value को, देखना आपको, कि rate capacitance c कितना होगा, तो बच्चे हमने पढ़ा था integration में dx upon x का integration, आपने जो पढ़ा है, dx upon x का integration ln x होता है, तो आपने यहाँ देख रहा है क्या बच्चे, dx है और नीचे y not plus, सिर्फ x नहीं है, x के साथ y not plus y not x by a है, तो इसको कैसे solve करेंगे, तो घवराना नहीं है बच्चे आपको, बिलकुल नहीं integration से घवराना नहीं है, medical में लोग घवरा जाते हैं, लेकिन आपको नहीं घवरा तो जो नीचे है, y not plus y not by a into x, जो x यहाँ है, वही d के साथ होना चाहिए, नहीं है, तो हमने मान लिया कि d के साथ वही है, y not plus y not x upon a ही है, तो अगर आपने मान लिया, उपर, तो नीचे भी मानना पड़ेगा ता कि value में कोई changes ना आए, तो y not x upon a, यहाँ भी मान लिया, और जो dx था, वो dx आपने में लिख दिया, अब आप देखें, यह और यह cancel हो जागा, फिर से dx upon वहीं हो जाएगा, जो पहले था, लेकर अब आपका यह equation इस form में आ चुका है, यहाँ x के जगा पे क्या है, y not plus y not x upon a है, तो अब इसका क्या हो जागा बच्चे, अब आपको फर्मुला लगा दिजिए, यहाँ epsilon not b, और यहाँ हो जाएगा, जैसे ln x था, यहाँ ln और x के जगा, पूरा का पूरा जो ग्रैकेट में है, y not plus y not into x upon a, और limit डाल दिजिए, limit कहां से कहां था, 0 से लेकर के a तक, तो 0 से लेकर के a तक, और यहाँ multiplied by, यहाँ ध्यान से देख upon a, और उपर में dx था, तो dx को अगर हम नीचे ले आएं, तो वो नीचे के नीचे चला जाएगा, what you will see here, नीचे वाला differential form में चला गया, then what you will see, अब एक बार, साथ साथ limit भी रखते जाते हैं, x के जगा पर limit a रखेंगे, फिर minus करके x के जगा पर lower limit 0 रखेंगे, तो क्या ln y0 plus y0 by a, और x के जगा पर ये a रखेंगे, minus lower limit, पूरे equation में बैठाना मच्चों, y0 plus y0 by a into 0, ब्रैकेट बंद, और यहां क्या मिलेगा पर चे, ध्यान से देखेंगा, into, 1 upon, differentiate करेंगे, d y0 upon dx, और y0 constant है, इस साइट का दिया हुआ, तो d y dx से इसको multiply किये, और एक बार d y dx से इसको multiply करेंगे, तो y0 by a constant बाहर है, आपको differentiation में, dx upon dx, so what you will get, that is very important, constant का differentiation क्या हो जाएगा, आपको 0, y0 का, और y0 by a बाहर है, dx upon dx1 हो जाएगा, तो यहां क्या बचेगा आपका, y0 upon 1, तो यहां क्या हो जाएगा, ध्यान से देखे बच्चो, epsilon not b, और यहां देखेंगे ध्यान से, ln, और यह कितना हो जाएगा, एक कट जाएगा, that is become 2y0 minus ln, और यह तो 0 हो जाएगा, y0 by a into 0 is 0, 0 plus y0 is y0, और यहां क्या जाएगा, बच्चे, 1 upon y0 upon a, तो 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 और सा re-arrange की जिए, then capacitance will be how much, that is epsilon not b, और यह नीचे के नीच है a, चला जाएगा ऊपर, और नीचे हो जाएगा आपका y0, और bracket में लेखेंगा, ln log a minus log b, वराबर log a by b, तो यहां 2y0 upon यह है y0, और y0 से y0 क्या हो जाएगा, बच्चे, cancel हो जाएगा, then capacitance will be equal to epsilon not a into b area of the plate, divided by y0, और यहां क्या हो जाएगा, ln 2, so this is the capacitance of the system, this is very very important equation, what is the capacitance of the system, you can say, this is the capacitance of the system, जो variable capacitance देख रहे थे, अमने इस system का total integrate करके capacitance निकालिया, एक चोटा साएगा, strip capacitor लिए और strip capacitor को integrate किया, तो overall capacitance निकाला, epsilon not a into b upon y0 ln 2, तो बच्चों अगर आपका limit दिया रहा था, लेंस दिया रहा था तो इसे साब से आप integration में limit लिख करके आप निकाल सकते थे, सम्टाइम्स और भी याद रखेंगे बच्चे कभी-कभी थीटा के टर्म में दे लेता, तो यहाँ पर जो distance vary कर रहा था, यहाँ प्लस और यहाँ पे फटा सा राइट एंगल लेते यह थीटा था अगर तो टैन थीटा लेते तो इस अपॉन दिस तो आपका सकते थे यह अपॉन एक्स धन थीटा उसस्केस में आपका जो यह दोनों के बीच का सेपरिशन लाय। यहाँ पे लेते यह यपी नौ प्लस एक्स तान थीटा औरै उसको integrate करते और किय maggal करते तो अंगल के theta के application ben बाद करते हैं तो थीघा की ne hexa कि तो है यहिसन अजल्डी आगारा यहां मैं बात करते हैं तो इन तरम सब्सक्राइब को बॉइंटड इन्थे मोजिएूंस आधा है इस ही को arri气 cielo एप्सेलों नॉट एंटो बी एप्सेलों नॉट एंटो बी अपॉन वाई नॉट और ब्रैकेट के अंदर लिखते बच्छे यह वन माइनस ए थीटा नॉट यह थीटा नॉट अपॉन तुवाई नॉट यहां पर बस यहां पर आपको चेंज करना है और लिमिट ले लेंगे तीटा से रिप्लेस कर देंगे यहां पर इस वेरी वेरी इसमाल उसकेश में कितना होगा एपसेलों नॉट अपन यॉट नॉट वन माइनस दियान लगना है वन माइनस ए थीटा नॉट अपन टू यॉट तो इस वेरी वरी इंपॉर्टेंट है आपके लिए मैटिकल थोड़ा सा भी ठागर जाता है वेरी अपको यह देखेना चाहिए कि कैसे हम इसको सॉल्व करते हैं तो जनरली अगर देखेंगे मैटिकल में ऐस स्क्राइब कर देंगे और फिर उसको इंटीग्रेट कर देंगे विद देर प्रॉपर लिमिट तो यह इसली फाइंड दा कैपसिटेंस अगर सिस्टम का कैपसिटेंस निकाल सकते हैं तो बच्छे आज के लेक्चर में हमने क्या-क्या देखा तो हमने आपको पिछले दिन यह को यह जितन सब्सक्राइब को सब्सक्राइब करें वाइस रहा तो वैसे इसको वैसे कैसे सॉल्ब करेंगे वाइव एक देश्या-कक्या सब्सक्राइब को एक बार रिवाइज कर लेना है तो दिस इस बेसिट फंड और अगले क्लास में हम देखेंगे कॉंबिनेशन का ऑफ कैपसीटर के बारें कैसे कॉंबिनेशन करते हैं यह सारा चीज आपके लिए बहुत सबसिचीट नहीं है अपने नाम सुना हुगा थॉम्स एडिशन जिन्होंने बन का खुछ किया उनका यह स्टेटमेंट था कि there is no substitute of hard work hard work का कोई भी substitute नहीं है अगर आपको डॉक्टर बनना है तो आपको hard work करना पड़ेगा चीजों को समझना पड़ेगा बार बार लेक्टर को देखिए हम बार बार क्याते हैं कि बिल्कुल आसान है डॉक्टर बनना वस आपके अंदर confidence मैनत होनी चाहिए confidence होनी चाहिए डेडिकेशन होनी चाहिए कि यह आप ही है जो डॉक्टर बन सकते हैं यह confidence आप में है तो बहुत अच्छी बात है बार बर चीदों को पढ़िए रिवाइस कीजिए जो भी doubt हो उसको आप पूछ सकते हैं अब इसको नोट कर लें भी भी और मारा भी ठाप शीझीब वाल में वाल में नोटन avait जोब रार जो दो राँ हैं छिए स्प ten पार गारी कि पनी यह पार कफ प्दारी कि अजओabilक मैं झाप हैं झाल झाल